Python tutorial in Hindi में आपका स्वागत है। आज का टॉपिक है पाइथन कमेंट्स। पाइथन कमेंट्स होता क्या है? इन पाइथन प्रोग्रामिंग डेवलपर अक्सर अपने द्वारा लिखे गए कोड का वर्णन करने के लिए कमेंट्स का उपयोग करते हैं। ये कमेंट्स विभिन्न पर्पस की पूर्ति करती हैं, जैसे कोड के विशिष्ट या स्पेसिफिक सेक्शन जो होते हैं कि जो की फंक्शनलिटीज जो होती है को समझाना, साथ ही साथ डॉक्यूमेंटिंग करना फॉर्मूलेस की, प्रोसीजर और complex business logic and provide करता है insist into the code purpose. काय के लिए इंसिस्ट किया जाता है? इसको कोड पर्पस के लिए भी इंसिस्ट किया जाता है। यह ध्यान रखना आवश्यक है कि प्रोग्राम चलाते समय पाइथन इंटरप्रीटर द्वारा जो कमेंट्स को नज़रअंदाज कर दिया जाता है, यह केवल स्क्रिप्ट की ही व्याख्या करता है। तो हम ये कह सकते हैं कि ये जो कमेंट्स हैं सी लैंग्वेज में भी यूज़ किया जाता है, सी प्लस प्लस में भी यूज़ कर सकते हैं, करते हैं हम, जावा में भी यूज़ करते हैं और अदर लैंग्वेज में भी यूज़ करते हैं। तो कमेंट का मेन पर्पज़ क्या है? पर्टिकुलर जो लाइन हम दे रहे हैं उसको कमेंट करना, और जब हम इसको इंटरप्रेट करेंगे या जब हम इसको कंपाइल करेंगे प्रोग्राम को, तब कमेंट्स उस केस में हिडन हो जाते हैं, उसको रीड नहीं करता है कंपाइलर या इंटरप्रेटर और वो प्रोग्राम रन हो जाता है। पाइथन के कई के कई प्रकार होते हैं। यहाँ हम सिंगल लाइन कमेंट्स की बात कर रहे हैं और मल्टी लाइन कमेंट्स की बात कर रहे हैं। नेक्स्ट टॉपिक में, नेक्स्ट स्लाइड में हम इन सब के बारे में वन बाय वन समझते हैं। What is Python? Python क्या होता है? इन पाइथन कमेंट्स कोड के भीतर टेक्स्ट की पंक्तियाँ होती हैं जिन्हें प्रोग्राम एग्जीक्यूशन के दौरान पाइथन इंटरप्रेटर द्वारा पूरी तरह से अनदेखा कर दिया जाता है या यूँ बोलो हिडन कर दिया जाता है। ये कमेंट्स मूल प्रोग्रामर और भविष्य में कोड्स बेस पर काम करने वाले अन्य डेवलपर्स दोनों के लिए कोड की रीडेबिलिटी, साथ ही अंडरस्टैंडिंग और रख रखाव को बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो इसे हम क्या कहते हैं? कमेंट्स कहते हैं। टाइप्स ऑफ कमेंट्स। कमेंट दो प्रकार के होते हैं। कमेंट्स एक होता है सिंगल लाइन कमेंट और एक होता है मल्टी लाइन कमेंट। तो यहाँ पर हम इसको क्या स्पेसिफिक कैरेक्टर या यूँ बोलो स्पेसिफिक सिंबल के थ्रू कमेंट्स को दर्शाते हैं और उसके बेसिस पे हम सिंगल लाइन में किस तरह का सिंबल यूज़ करेंगे या फिर मल्टी लाइन में किस तरह का यूज़ करेंगे वो हम प्रोग्राम के अंदर शो करते हैं और उसको जो प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करते हैं तब सिंगल लाइन कमेंट यूज़ करो या मल्टी लाइन कमेंट के लिए आप जो भी सिंबल यूज़ कर रहे हैं वो यूज़ कर रहे हैं और उसके अंदर जो भी स्टेटमेंट लिख रहे हैं दे आर हिडन. उसमें वो जब भी प्रोग्राम इंटरप्रेट होगा तब उसको उस लाइन को या उस मल्टीपल लाइन को या उस सिंगल लाइन को वो रीड नहीं करेगा। तो चलिए हम देखते हैं सिंगल लाइन और मल्टी लाइन कमेंट्स क्या होते हैं।
Single line comment. Single line comments होता क्या है? सिंगल लाइन comment में पाइथन में कमेंट्स जोड़ने के लिए सिंटेक्स, मतलब सिंगल लाइन comment के लिए क्या सिंटेक्स होता है हम उसके बारे में बात करें। पाइथन में कमेंट्स जोड़ने के लिए हैश चिन्ह का या ही बोलूँ हैश सिंबल का यूज़ किया जाता है, वो भी स्टार्टिंग में। अगर आपको सिंगल लाइन लिखना है तो आपको क्या लिखना पड़ेगा, हैश देन स्टेटमेंट लिखना पड़ेगा। उसके बाद अपना कमेंट्स को आप वहाँ लिख सकते हैं टेक्स्ट के फॉर्म में। एग्जाम्पल जैसे कि यहाँ पे आपको दिया हुआ है hash this is a single line comment explaining the code above. तो एक सिंपल सा एक comment है और comment क्या मैंने आगे क्या लिख दिया, हैश लगा दिया, तो ये सिंगल लाइन comment कराएगा। यहाँ से आप देख सकते हैं एक्स इक्वल टू फाइव है, hash assign the value five to variable x, तो ये भी एक सिंगल लाइन comment कहलाएगा। जो आप देख सकते हैं दोनों लाइन हमने क्या करा, एक लाइन के ऊपर दिया और फिर लाइन को भी डिस्क्राइब किया कि ये लिखने का तरीका कैसा होगा। तो कमेंट्स का उपयोग वेरिएबल, फंक्शन और या फिर कोड ब्लॉक के लिए संक्षिप्त स्पष्टीकरण प्रदान करने के लिए किया जाता है। वे कोड का डॉक्यूमेंटिंग करने और बाद में कोड को दोबारा देखने पर इसे अन्य प्रोग्रामर या फिर मूल प्रोग्रामर के लिए अधिक समझने योग्य बनाने में मदद करता है। तो इसे हम क्या कहते हैं, सिंगल लाइन comment कहते हैं।
तो चलिए आज हम प्रैक्टिकल करके देखते हैं कि कमेंट्स को कैसे लिखा जाता है, सिंगल लाइन comment को या फिर मल्टीपल लाइन कमेंट्स को कैसे लिखा जाता है। तो सबसे सिंपल सा एग्जांपल यहाँ आपको दे रखा है प्रिंट हेलो वर्ल्ड, ठीक है ना। अब हमको इसके आगे comment लिखना है, single line comment. Single line comment के लिए सबसे पहले आपको ध्यान होना चाहिए कि सिंगल लाइन comment अगर लिख रहे हैं तो आपको सबसे पहले हैश का यूज़ करना है। comment के आगे हैश लिखा। अब पर्टिकुलरली ये लाइन किस पर्पज से लिखी गई है, तो मैं यहाँ पे कोई भी स्टेटमेंट दे सकता हूँ, मतलब रिलेटेड टू द लाइन, है ना। जैसे यहाँ लिख दिया मैंने this line is specific for for hello world world message, ठीक है। तो यहाँ सिंपल सा एक स्टेटमेंट दिया है मैंने हेलो वर्ल्ड के अंदर, और यहाँ पे देखिए कि ये जब मैं लिखा है तो यहाँ पे ऐसा कलर चेंज नहीं हुआ है। जब इसको रन करके देखते हैं तो देखते हैं कि क्या ये लाइन लिखने के बाद कोई प्रॉब्लम आई है क्या, हेलो वर्ल्ड प्रिंट होता है या नहीं होता है। देखिए सिंपल सा हेलो वर्ल्ड आपका प्रिंट हो गया है। इसका मतलब है कि ये जो लाइन है हिडन हो गई है।
चलिए, हमने अभी लास्ट टाइम क्या देखा था, सिंगल लाइन comment देखा था। अब बात करते हैं Multi-line comment की। Multi-line comment क्या होता है? पाइथन में सी प्लस प्लस जैसे कुछ अन्य लैंग्वेज की तरह Multi-line कमेंट्स लिखने के लिए कोई स्पेशल टेक्स्ट नहीं है। हालांकि दो सामान्य उपाय हैं जिनका उपयोग किया कर सकते हैं यहाँ पे। एक होता है ट्रिपल कोट स्ट्रिंग। अब ट्रिपल कोट स्ट्रिंग क्या होता है, इसमें सिंटेक्स कैसे लिखा जाता है, इसके अंदर अब इसके अंदर जो सिंटेक्स है, जो टेक्स्ट थ्री सिंगल कोट्स या फिर थ्री डबल कोट्स के अंदर लिखा जाता है। उदाहरण के लिए जैसे मैं आप ऑलरेडी एग्जांपल दिया है, एग्जांपल में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे डबल कोडेड है और स्टार्टिंग भी डबल कोट से हो रही है, एंडिंग भी डबल कोट से हो रही है और बीच में हमने कुछ स्मॉल कुछ सेंटेंस लिखे हैं जो मल्टीपल लाइंस को कवर कर रहे हैं। तो अगर आप चाहते हैं मल्टीपल लाइंस को कवर, मल्टीपल लाइंस के फॉर्म में आपको कमेंट्स देना हो, तब आपको क्या करना पड़ेगा, या तो डबल कोट या फिर थ्री टाइम सिंगल कोट का यूज़ करना होगा ओपनिंग और क्लोजिंग की तरफ। मतलब ओपन भी उससे करना होगा और क्लोज भी उससे करना होगा। उसके इसमें अंदर फिर आप अपना कर सकते हैं, अ, कोई भी स्टेटमेंट को मल्टीपल लाइंस स्टेटमेंट को वहाँ पे लिख सकते हैं, लिख सकते हैं वहाँ पर। तो ट्रिपल कोट स्ट्रिंग का उपयोग अक्सर कॉम्प्लेक्स लॉजिक फंक्शन और एल्गोरिथम के लिए लंबे जो होते हैं एक्सप्लेनेशन, डिटेल एक्सप्लेनेशन जो होता है को प्रदान करने के लिए किया जाता है, जहां सिंगल लाइन कमेंट नहीं हो सकती है। वे मल्टीपल लाइंस में फैले अधिक डिटेल एक्सप्लेनेशन की अनुमति देता है। तो हम इसे क्या कहते हैं, मल्टी लाइन कमेंट्स कहते हैं।
Multi line comment, multi line comment को कैसे लिखा जाता है मैंने ऑलरेडी बता दिया है। मल्टी लाइन कमेंट को लिखने के लिए या तो डबल कोडेड को तीन बार लिखना पड़ेगा और उसको उसी से एंड करना पड़ेगा, और या फिर सिंगल कोडेड को थ्री टाइम लिखना पड़ेगा और सेम चीज़ उसको एंड भी तीन टाइम सिंगल कोड से ही करना पड़ेगा। उसके अंदर आप चाहें तो मोर देन वन लाइन लिख सकते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि डबल कोडेड थ्री टाइम्स है और डबल कोडेड को एंड भी थ्री टाइम्स ही किया है और इसके अंदर हमने मल्टीपल लाइंस लिखी है। जैसे इसके अंदर एक लाइन और हम ऐड कर देते हैं, this is a hello world message, है ना। ये भी मैंने एक लाइन यहाँ पे एक लिख दी है। आप देख सकते हैं दिस आर मल्टीपल लाइंस और मल्टीपल लाइंस का ये कमेंट है, मल्टी मल्टी लाइन कमेंट है। जब इसको हम रन करते हैं तो क्या इससे कोई इफेक्ट पड़ेगा क्या, हमें चेक करते हैं। देखिए कोई इफेक्ट नहीं पड़ा, प्रोग्राम का जब रन हुआ तो आंसर हेलो वर्ल्ड ही आया। तो आप ये देख सकते हैं कि मल्टी लाइन लिखो या फिर सिंगल लाइन लिखो, कमेंट्स को उससे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, वो हिडन रहती हैं प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करते वक्त।
मल्टीपल सिंगल लाइन कमेंट की यहाँ बात कर रहे हैं। प्रत्येक लाइन की शुरुआत में हैश सिंबल के साथ कई लाइन का उपयोग करना पाइथन में मल्टी लाइन कमेंट बनाने का एक और तरीका है। यहाँ इसके सिंटैक्स और साथ ही साथ उसका कैसे उपयोग किया जाता है वो हम एग्जाम्पल के रूप में यहाँ देखेंगे। तो सबसे पहले हम सिंटैक्स देख लेते हैं कि सिंटैक्स कमेंट की प्रत्येक लाइन को हैश सिंबल से प्रारंभ करें। यह सिंबल इंडिकेट करता है कि लाइन सिंगल कमेंट्स है और इसे पाइथन इंटरप्रेटर द्वारा एग्जीक्यूट नहीं किया जाएगा। एग्जाम्पल आप यहाँ देख सकते हैं कि आपने तीन लाइन लिखी हुई है और तीनों लाइन के आगे आपने क्या कर दिया, हैश लगा दिया है। इससे आपको क्लियर है कि ये मल्टीपल सिंगल लाइन कमेंट कहलाता है। तो यहाँ पे हर लाइन पे हैश लगा हुआ है। या मल्टीपल लाइन को अगर आपको कमेंट के फॉर्म में देना है तो आपको इस तरह से भी हम इसको शो कर सकते हैं। ट्रिपल कोटेड स्ट्रिंग के समान लेकिन बहुत लंबी टिप्पणियों के लिए कम आकर्षक हो सकता है। कॉम्प्लेक्स लॉजिक फंक्शन एल्गोरिथम के लिए लंबा विवरण प्रदान करना, उपयोग के इंस्ट्रक्शन, एजम्पशन और कंसिडरेशन सहित विस्तृत स्पष्टीकरण के साथ कोड को डॉक्यूमेंटेशन या डॉक्यूमेंटिंग करना, भविष्य के संदर्भ में या फ्यूचर रेफरेंस या फिर अन्य कोलैबोरेशन के साथ सहयोग के लिए कमेंट्स या एनोटेशंस जोड़ना। तो इसे कहते हैं multiple single line comment.
Multiple line, multiple single line comment की बात हो रही है। अब मल्टीपल सिंगल लाइन कमेंट का मतलब क्या होता है, जैसे हमने ऑलरेडी देखा था कि सिंगल लाइन कमेंट इसका मतलब था कि एक बार लिखो, हैश लगाओ आगे और वो सिंगल लाइन कमेंट होता था। अब यहाँ क्या बोल रहा है, मल्टीपल सिंगल लाइन कमेंट, इसका मतलब है कि आप अगर सिंगल लाइन कमेंट लिखना चाहते हो मोर देन वन टाइम, है ना, और साथ में उसको बार बार हैश लगा दोगे तब भी वो प्रोग्राम रन करेगा। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने क्या किया है, तीन लाइन लिखी है, है ना, this is a multi line comment created using, उसके आगे हैश लगाया, फिर मल्टीपल सिंगल लाइन कमेंट उसके आगे भी हैश लगाया, और it can be useful for breaking down longer explanation, इसके आगे भी क्या लिखा है मैंने, हैश लगा दिया। तो इसे हम क्या करते हैं, मल्टीपल सिंगल लाइन कमेंट। अगर आप इस तरह से भी लिखना चाहते हैं तो भी प्रोग्राम क्या होगा, रन होगा और इस कमेंट से कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा प्रोग्राम के अंदर। चलिए रन करके देखते हैं। तो रन करने पे आपको क्या दिखाई देता है, this are called hello world, यहाँ पे शो हो रहा है, एग्जीक्यूट हुआ तो हेलो वर्ल्ड आपको यहाँ पे दिखाई दिया। तो आज हमने क्या क्या चीज़ देखी, single line comment, multi line comment और मल्टीपल सिंगल लाइन कमेंट को हमने यहाँ पे देखा।
Benefits of the Python. Python में कमेंट्स कई लाभ प्रदान करते हैं जो उन्हें कोड रीडेबिलिटी और मेंटेनेबिलिटी का एक अनिवार्य पहलू बनाती है। चलिए हम देखते हैं कि उससे क्या-क्या मेन एडवांटेजेस हैं। सबसे पहला पॉइंट है easily understandable code. Comment, comment case में आप जब भी किसी भी पर्पस या लॉजिक या फंक्शनलिटी के वहाँ पर प्रोग्राम के अंदर आप क्या करते हो, कमेंट्स लिख देते हो, तो वहाँ पर हम इजीली समझ जाते हैं कि ये कोड किस पर्पस से यूज़ किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है सेल्फ एक्सप्लेनेटरी कोड। इसके अंदर क्या होता है, कमेंट ऑलरेडी लिखे हुए होते हैं और उसके बेसिस पे हम इजीली समझ जाते हैं कि ये कोड किस पर्पस से लिखा गया है। इसकी कार्यक्षमता को समझने के लिए के लिए अतिरिक्त दस्तावेज या फिर बाहरी रेफरेंसेस की आवश्यकता कम हो जाती है। डॉक्यूमेंटेशन ऑफ डिसीजंस, जब हम कमेंट्स लिख देते हैं लॉजिक पर, उसके फंक्शंस पर या फिर उसके जो पर्टिकुलर जो कोड लिखे हैं वहाँ पे अगर हम जब लिख देते हैं तो उसको डॉक्यूमेंटेशन करना आसान हो जाता है और इस, इसके बेसिस पे हम डिसीजन ले सकते हैं। लास्ट है सिलेक्ट सिलेक्टिव एग्जीक्यूशंस। जब प्रोग्राम रन होता है तो रन होना इसका मतलब वो इंटरप्रेट किया जाता है। तो इंटरप्रेट होते वक्त क्या होता है, वो पर्टिकुलरली वो कमांड को क्या करते हैं, इग्नोर कर देते हैं टेस्टिंग के ड्यूरेशन पर और डिबगिंग के टाइमिंग पर। इससे एक ये फ़ायदा होता है डेवलपर को कि वो पर्टिकुलरली उस जो टेस्टिंग जो हो रही है उस स्पेसिफिक पार्ट पर अपना ध्यान केंद्रित कर लेते हैं, उसकी बजाय कि पूरे कोड स्ट्रक्चर पे हम ध्यान दें। इसे कहते हैं benefits of comments. Python tutorial Hindi में आज हमने पाइथन कमेंट्स के बारे में जाना कि पाइथन कमेंट्स क्या होते हैं, वो कितने टाइप के होते हैं, सिंगल या मल्टी लेवल या मल्टीपल्स, है ना। साथ ही उसके क्या बेनिफिट्स हैं, साथ में हमने प्रोग्रामिंग भी देखी उसकी और उसके क्या एडवांटेजेस हैं वो भी हमने इस पर डिस्कस किया। Thank you very much. And अगर आपको समझ में आया हो मेरा ये वीडियो, प्लीज़ SUSCRIBE करना ना भूलें और फीडबैक देना ना भूलें।